और इसके ऊपर देखो भाई, लगेज के ऊपर पूरे पे बर्फ जम गई थी।
और मिरर पे चेक करते रहो।
जेरिकन उठा लेना, वो तो अलग है, उल्टा होके उठाना, उल्टा होके। और यहाँ ऑफ रोड इतना ही लटक गया, अभी टिका हुआ है किसी चीज़ से। और मैंने कहा अगर मैं यहाँ पे बंजी खोलूँ तो। Good morning guys, good morning from Whisky Nala. अभी हम लोग विस्की नाला है, इस जगह का नाम कुछ ऐसा ही है। यहाँ पे रात को स्टे कर गए थे क्योंकि कल रात को हमें 9 बज गए थे। 9 बज गए थे बेसिकली। हम लोगों का प्लान था कि हम लोग यहाँ से सीधा पांग जाके रुकेंगे, लेकिन रास्ता बहुत ज़्यादा ख़राब निकला। अब यहाँ पे हमें स्टे करने के लिए जगह दिक्कत हो गई, तो हमने यहाँ पे आके पूछा भी इन सबसे कि हमारा पांग जाना सही है या नहीं है। तो बताया कि जितने भी दारचा से छोड़े गए थे ना, दारचा पे बेसिकली जो पुलिस वाले रोक रहे थे, तो जितने भी टूरिस्टों को आगे जाने दिया, तो कोई भी सरचू या यहाँ कहीं पे भी नहीं रुका, सब लोग सीधा पांग चले गए। तो मोस्ट प्रोबेबली बोल रहे थे कि हो सकता है पांग पूरा पैक्ड मिले आपको, वहाँ पे रूम वूम ना मिले, तो फिर आपको उससे आगे उपसी जाना पड़ेगा। और उपसी तो भाई यहाँ से 90 किलोमीटर्स था और पांग था 20 to 30 kilometres. तो फिर तो रात के 2-3 बजना, और भाई बहुत दिक्कत वाली बात थी क्योंकि यहीं पे रात को 9 बजे 3 डिग्री सेल्सियस था। और जब हम सोने लगे काफ़ी रात हो गई, मतलब 12-1 बजे के आसपास, तब तो माइनस में चला गया था टेम्परेचर। तो उस टाइम पे अगर हम राइड कर रहे होते तो बहुत दिक्कत हो जाती। तो इसलिए हमने सोचा कि बेटर ऑप्शन है हम लोग यहीं पे स्टे करते हैं। बाकी मैं आपको दिखाता हूँ कि भाई यहाँ पे ठंड कितनी थी रात को। ये देखो यार, ये मेरी बाइक खड़ी थी और फैल्कन, और इसके ऊपर देखो भाई लगेज के ऊपर पूरे पे बर्फ़ जम गई थी। अब मैं इसका वेट कर रहा हूँ, थोड़ी धूप आई है, थोड़ा मेल्ट हो जाए तो मैं इसको थोड़ा सा अनमाउंट करके कपड़े निकाल लूँ क्योंकि ठंड काफ़ी है यहाँ पे। ये देखो भाई, दूर दूर तक कोई पेड़ वेड़ कुछ नहीं है ना, ऑक्सीजन लेवल बहुत गिर जाता है यहाँ पे, तो हेडेक होने लगता है। अब उस कंडीशन में क्या होता है कि हमको ना पैनिक वैनिक नहीं करना चाहिए यार ज़्यादा, बहुत ईजिली काम रहो, सारी सिचुएशन हैंडल हो जाती है। वही हुआ कि भाई थोड़ा बहुत सरदर्द तो हमें भी हो रहा था ऑक्सीजन की वजह से, लेकिन हम लोग काम रहे और हम लोगों को जो काम करने थे भाई, हम लोग रात को स्लीपिंग बैग में सोए थे। मैं आपको दिखाता हूँ, अपने स्लीपिंग बैग खोल लिया था हमने क्योंकि हमें लग रहा था कि ठंड रात को काफ़ी होगी। ये देखो भाई, ये हमारा -20 के स्लीपिंग बैग्स थे और इनके ऊपर भी हम ये कंबल ऐड ऑन करके सोए थे क्योंकि ठंड काफ़ी थी। और विशेष को तो नींद नहीं आई, कह रहा मुझे ऐसे पैक होके नींद नहीं आती, मुझे चाहिए फैल के सोना। फैल के सोना मतलब क्या होता है?
मैंने चेन खोल रखी थी।
हाँ
बढ़िया फैल के सोया।
आई नींद आई
छोटा हूँ ना मैं तो अंदर आया था, ये सोता है सीधा और मैं सोता हूँ ऐसे, मजा आ गया मुझे तो।
भाई, मैं भी रात को करवटें लेता रहा, मतलब बार बार नींद खुल रही थी।
ना तूने तकिया लगाया।
तकिया, वो जैकेट तकिया ही था, वो जो ऊपर सर लगा हुआ है।
अब तो नॉर्मल हो गया यार।
हाँ धूप आ गई ना तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ जाता है, थोड़ा नॉर्मलाइज होता है।
कपूर से लगा कुछ, कपूर से लगा कुछ।
हाँ नॉर्मल है, 2-3 बार दूंगा ऐसा लग रहा था भाई सारा हेडेक चला ही गया, तो मैंने कहा उठ के व्लॉग कर लेते हैं। और भाई एडिटिंग स्टार्ट कर रहे हैं, मैं भी जा रहा हूँ बस बाइक पे से सामान अनलोड करके अपना लैपटॉप निकालता हूँ और कपड़े वपड़े पहनता हूँ। उसके बाद कितने बजे निकलना है यहाँ से?
7:13 हो रहा है ना, 8:30 बजे निकल जाएंगे हम दोनों।
ठीक है ठीक है। और यहाँ पे खड़ी है विशेष की बाइक। अभी हमने कोल्ड स्टार्ट करके देखा था बाइक्स का, तो फैल्कन तो स्टार्ट हो गई ईजीली एक सेल्फ में, और डोमिनार में थोड़ी सी इशू आई है, स्टार्ट नहीं हुई है। हो सकता है हमें इसे स्पार्क दे के स्टार्ट करना पड़े, हम लोग उसके लिए केबल भी लाए हैं, अपनी कार है, इससे इसे स्पार्क दे के स्टार्ट कर लेंगे। Now I am leaving from here. और हम लोग इस वाले स्टे में रुके थे, टेंजिंगिया तिब्बतियन रेस्टोरेंट, और आंटी बहुत स्वीट थी, उन्होंने बहुत ध्यान रखा हमारा भाई, 3-4 कंबल दे के कैसे कैसे करके, ताकि हमें ठंड ना लगे। और ये जगह भी ऐसी है भाई कि इतनी सारे राइडिंग जैकेट ग्लव्स व्लव्स पहन के इंसान पैक हो जाता पूरा। अब उसके बाद 2 कदम चलने में सांस फूलती है। और अभी जैसा कि आप लोग देख रहे हो, लेट हम लोग यहाँ पे इसलिए हो गए, बेसिकली हम लोग यहाँ से 8:30-9 बजे निकल जाते, पर एक जो BMW थी 850 वो स्टार्ट नहीं हो रही थी।
कर हर मैदान फतेह, कर हर मैदान फतेह। चले भाई, कर देगा काम है। ये वाली बाइक उसको टो करेगी।
देख लिया दो बारी।
अरे सैडल से बांधो।
सड़क से मैं बांधो, किधर बांध रहे हो?
पीछे रैक
इस वाले बांधो, इसमें इसमें।
एकदम से धक्का खींचेगी और दोनों गिर सकते हैं।
तो यार यहाँ पे ट्राई किया जा रहा है, अच्छी खासी स्पीड मिल गई होगी यहाँ पे। अरे यार, तो यार बाइक अभी भी स्टार्ट नहीं हो पाई, पता नहीं इसका ऑटोमेटिक का कुछ सीन है या क्या है क्या नहीं है। और ये भी देखोगे तो ये रात में सब जम गया था, ये देखो, ये यहाँ पे तो स्नो अभी भी है, ये पानी सारा जम गया था। अब शायद एक और बार ट्राई करेंगे, फिर देखते हैं क्या होता है।
उसको हमने अपनी कार से जंप स्टार्ट करके देख लिया, उसको मैंने अपनी बाइक से टो करके देख लिया, हिमालयन से BMW, वो तो भी स्टार्ट नहीं हुई। उसमें कुछ लग रहा है तो battery related issue, but electronics इतने सारे हैं उसके अंदर, तो दिक्कत है भाई। और ये भाई देख लो फैल्कन, एकदम रिजिड रॉ बाइक, एक सेल्फ में स्टार्ट हुई है। सबकी बाइक एनफील्ड हो गई, KTM हो गई, विशेष की डोमिनार हो गई, उसको तो हमें जंप स्टार्ट देना पड़ा। बाकी सब बाइकों ने थोड़ा थोड़ा नखरे तो करे भाई, पर ये चीता भाई चीता, वो खड़ा हुआ विशेष वेट कर रहा है मेरा। ओहो, यहाँ तो हमें कल इमरजेंसी में रुकना पड़ गया, नहीं तो हम तो पांग ही जाते। और अभी रोड एकदम खाली है, बट थोड़ा ऑफ रोड है। यहाँ से पांग तक मेरे ख्याल से 20 से 25 किलोमीटर है, तो वो पूरा पैच ऐसा सही है भाई। और ले यहाँ पे है 203 यहाँ से, तो कवर कर लेंगे आज मैक्स टू मैक्स 5-6 घंटे, उससे ज़्यादा नहीं। सीधा वहीं जाना है। और अब कुछ आज हमारे पास एंट्री लेना, पास लेना, कुछ ऐसा कुछ चक्कर भी नहीं है, सीधा जाना है। और देखते हैं अभी मेरे ख्याल से और भी कुछ पासेस पड़ेंगे बीच में, तो आप लोगों को दिखाते हैं। बाकी भाई यहाँ पे बहुत पुरानी पुरानी आइस पड़ी हुई है, मेल्ट ही नहीं होती अभी तक। ये देख लो भाई साइड में टेम्परेचर बहुत कम है अभी भी। अभी धूप निकली हुई थी और सुबह के 10 बज रहे हैं और 7 डिग्री टेम्परेचर है अभी। तो सोचो भाई रात को 1-2 बजे क्या हाल था यहाँ पे। रुक साइड लगा दी, वाली जेरी can भी गई। रुक मैं साइड लगाता हूँ पहले, ट्रक आ रहा है, जेरी can उठा लेना, वो तो अलग है, उल्टा होके उठाना, उल्टा होके। तो यार हमारी डोमिनर पीछे ब्लैक आइस में स्लिप हो गई। इसमें विशेष की भी कोई गलती नहीं है यार, ट्रक आ गया सामने से, उसमें जगह नहीं थी, ब्लैक आइस पे ले जानी पड़ी हमें। और इसका पिछला टायर स्लिप हो गया और गिर गई, और इसकी जेरी can जो इस साइड पे थी उसका लॉक भी टूट गया और वो फुल्ली भरी हुई थी जेरी can. तो हमने कहा it's better कि भरी हुई जेरी can यहाँ कहीं माउंट करें। जेरी can को हमने टैंक में डाल लिया, फुल पूरी खाली हो गई पूरी, सही है। अब खाली जेरी can mount कर लेंगे, थोड़ा इजी हो जाएगा, इसको भी थोड़ा स्पेस मिल जाएगा, बहुत जगह ऑक्यूपाई कर रही थी जेरी can. कोई बात नहीं भाई, करोल बाग में दोनों लॉक मिल जाएंगे तेरे। ब्लैक आइस में बाइक फिसली, दूसरी जेरी can भी गई। अब जेरी can खाली करके बांध तो ली थोड़ा सा। अब मैं पीछे ही रहता हूँ, देखता हूँ लगेज थोड़ा सा इधर उधर ना हिले। ऊपर से रास्ता भी ऐसा ना यार, समझ में नहीं आता किधर से लें, जिधर लें उधर ही गड्ढे, और इतने लगेज के साथ दिक्कत हो जाती है भाई। बाइक भी तो इतना हासिल कर रही है इतने ऑल्टीट्यूड पे, पहला या दूसरा, उससे ज़्यादा गियर में तो जा ही नहीं रही। रात में तो थक जाते, वैसे ही सारी एनर्जी पीछे वहाँ शॉर्टकट में चली गई थी।
और कोई एक पास आया, उसके पास ही गिरे थे हम। कौन सा पास है ऊपर जाके देखते हैं। ये हम लोग अभी हैं लाचुंगला पास पे, जो है 16,616 फीट, उसे क्रॉस कर रहे हैं भाई। और ये बगल में भोलेनाथ जी की मूर्ति, हर हर भोले हर हर शंभू, आराम से ले पहुंचा दो बस, और हसल मत करवाओ यार, वैसे ही सांस चढ़ रहे हैं यहाँ पे। और बर्फ़ देख लो भाई कितनी है यहाँ पे दोनों साइड, और उसके साथ रोड पे ब्लैक आइस है। अभी विशेष की बाइक के पीछे सामान माउंटेड तो सही है, कुछ इधर उधर जा नहीं रहा खैर, इसलिए मैं पीछे पीछे ही चला रहा हूँ। और बाइकें भी तो हमारी 20-30 से ऊपर जा ही नहीं रही ना स्पीड में। ये देख रहे हो यार मेरे राइट में क्या सुंदर लग रहा है भाई, रोड जा रहा है और उसके नीचे यहाँ सारे में आइस, और दूर दूर तक बस। चलो अब कम से कम ट्रैफिक उतना ही नहीं आ रहा जितना रात को आ रहा था। रात को ज़्यादा आ रहा था भाई मेरे ख्याल से। बाइक पे बैठने के बाद ना सब कुछ नॉर्मल लगता है वैसे, मतलब इतना ज़्यादा ना सांस चढ़ती ना कुछ, एकदम नॉर्मली बैठे और चलते जा रहे हैं जब तक बाइक गिरे ना। और जैसे ही गिरी, गिरते ही सबसे पहला थॉट ही माइंड पे आता है कि भैया ऑक्सीजन कर लो इकट्ठी, और उठाने के बाद थोड़ा 2 मिनट दो बॉडी को। ये देखो यार कितना कितना पानी भरा पड़ा है, रात को ये सारी ब्लैक आइस बन जाती, और अगर हम यहाँ से निकलते तो भाई बड़ी दिक्कत होने वाली थी। अच्छा हुआ हम लोग पीछे रुक गए और स्टे कर लिया, क्योंकि हमारी एनर्जी पहले से ही बहुत कम थी। जो शॉर्टकट पे थे हम, उसके बाद जगह जगह रुकना पड़ ही जाता है यार ड्रोन व्रोन के लिए, तो दिक्कत हो जाती है। और यहाँ पे अगर सोचो रात को ट्रक आ रहे थे और इस रास्ते पे चलाना बर्फ़ में, जहाँ पे दिन में भी हम स्लिप हो रहे हैं, रात को तो दिखता ही नहीं कहाँ स्लिप, कहाँ से जाएँ कहाँ से नहीं जाएँ। अब तो तब भी 10 में से 8 जगह क्रॉस कर ले रहे हैं बच बचा के, तो सुबह ही जाना सेफ़ है यार। अच्छा डिसीजन था, हम लोग रात को रुक गए, पांग की होड़ में नहीं गए। अगर पांग के पीछे पड़ रहे थे ना कि भाई 20 किलोमीटर और है, तो वो 20 किलोमीटर हमारे 9 से 12 बजा देता इतनी स्पीड में, और ठंड लगती वो अलग। यही देखने रह गया था। हम सोच रहे थे थोड़े थोड़े पैचेज आ रहे हैं, यहाँ तो पूरा रास्ता ही कीचड़ और पानी से भरा हुआ है, और ऊपर से ख़राब। अगर सीधा रास्ता भी हो और पानी हो तो भी निकल जाए इंसान, और बर्फ़ हो तो भी निकल जाए, रास्ता सही हो तो। यहाँ तो रास्ते ख़राब के साथ साथ बर्फ़ भी है और स्लश भी है, मतलब हर एक तैयारी है बाइकर्स को फिसलाने की। यहाँ पे ब्रेक मारोगे तो फिसलोगे, नहीं मारोगे तो फिसलोगे। बस धीरे धीरे चलते रहो, ट्रैक्शन बना रहेगा तो सही रहेगा। ये देख रहे हो कितना गहरा ऐसा लग रहा है, दलदल सही है, बहुत देख के चलानी पड़ रही है। और यहाँ पे दिक्कत ये है कि अगर मैं वाइज़र खोल के चलाऊँ कि फॉग ना जमे। अभी धूल मिट्टी इतनी उड़ा रहा है, इसके चक्कर में वाइज़र बंद करना पड़ेगा। अभी भी यहाँ से पांग जो है 17 है और रास्ते चलो ठीक है पहले से तो सही हुआ, पानी इतना नहीं मिल रहा, कीचड़ इतनी नहीं मिल रही, बस कंडीशन तो सेम ही है। ये देख रहे हो यार दूर दूर तक ऐसा लग रहा है रेगिस्तान में ही चला रहे हैं भाई, कुछ नहीं है, एक पत्ता तक नहीं है। सोचो ऑक्सीजन कैसे आएगी यहाँ पे, तभी तो ज़्यादा सांस फूल रही है। हम लोग जहाँ से निकले थे वहाँ पे हल्का सा वेल्ड इसकी कटी गई थी, दिख गया था। तो अब मैंने स्लीपिंग बैग नहीं बांधे, टॉप बॉक्स पे लोड कम दिया था कि उस पर जोर ना पड़े, और पीछे से बंजी स्ट्रैप भी पूरी एकदम टॉप बॉक्स से घुमा के ली थी कि भाई टॉप बॉक्स को सपोर्ट मिल जाए। और यहाँ ऑफ रोड इतना ही लटक गया, अभी टिका हुआ है किसी चीज़ से। और मैंने कहा अगर मैं यहाँ पे बंजी खोलूँ तो कहीं पूरा टूट ना जाए, फिर तो इसे ले जाना दिक्कत हो जाएगी। या मैं एक चीज़ सोच रहा हूँ, अभी जब तक चल रहा है ऐसे ही चलता रहता हूँ, धीरे धीरे विशेष मेरे पीछे पीछे चल लेगा, और जब ज़्यादा दिक्कत होगी तो देखते हैं कैसे करना है। अब अपनी गाड़ी भी तो आगे चलेगी, वो मिल जाए तो खोल खाल के उसमें रख देंगे इस तरह जगह बना के सामान, फिर चलते रहें जैसे मर्जी। अब किसी भी हाल में पांग तक तो जाना ही है। सीन ये है कि अभी हम लोग आगे चलने के बजाय कुछ कर भी नहीं सकते। उसे खोला तो ऐसा लग रहा है कि पूरा ना टूट जाए, तो मैं ट्राई कर रहा हूँ कि जहाँ पे ज़्यादा गड्ढे हैं बहुत प्यार से निकालूँ। और पांग अभी यहाँ पे 14 किलोमीटर बचा हुआ है, किसी तरह पांग पहुँच जाए तो कुछ हेल्प मिल जाए। यहाँ तो ना नेटवर्क है ना कोई सीन है, ऊपर से जो बाइकर भी आ रहा है वो खुद ही फुल्ली लोडेड है, किसी से क्या ही हेल्प मांगे। हाँ एक सीन हो सकता है कि कोई ट्रक आ जाए तो ट्रक पे हम सामान लोड कर दें, लेकिन उसमें भी यह है कि भाई ऑड इवन वाले सिनेरियो में आज बस लेह से मनाली साइड जाने वालों का दिन है, मनाली से लेह आने वालों का दिन नहीं है। तो ये सेकंड ऑप्शन तो है ही नहीं हमारे पास कि कोई मिलेगा रास्ते में और वो हेल्प करेगा। और सामान इतना कि हम दोनों अभी कुछ छेड़खानी नहीं कर सकते सिवाय चलने के। और बस दुआ यही है कि रोड सही हो जाए तो थोड़ी सी हेल्प हो जाए। और मैं बहुत स्लोली चलाऊँगा, रोड सही हो जाएगा उस पर भी तेज़ भगाने से कोई फ़ायदा नहीं है। बस पांग में अपनी कार मिल जाए तो एक जान में जान आएगी कि चलो we have other options. ओहो भाई ये देख रहे हो, सही है यही है भाई, देख रहे हो तुम ट्रक वालों को कहीं से कहीं तक जगह भी छोड़ दे तो जाने वालों के लिए, एक मिनट का सब्र नहीं है इन्हें। और एक ट्रक वाले को तो मैंने बोला भी भाई मैं ले ही नहीं सकता अभी उधर ऑफ रोड पे। भाई एक गाड़ी मिली है, एक वैन वाला जा रहा है कर्नाटका का, थोड़ा सही हो जाए अगर ये हेल्प कर दे तो। भाई थोड़ा स्पेस हो तो एक हेल्प चाहिए जहाँ पे रास्ते सही हो जाए वहाँ तक।
हाँ
ये लटक गया पूरा, वेल्डिंग टूट के।
मेरा गाड़ी में फुल आ गया, नहीं चढ़ रहा
अच्छा पावर नहीं ले रही।
और नहीं वो ऑक्सीजन इश्यूज हाई एल्टीट्यूड में ना ऑक्सीजन इतनी है।
भैया कह रहे हैं कि भैया की कार ना ऑक्सीजन नहीं ले रही तो लोड नहीं ले रही, चढ़ नहीं पा रही वैसे भी।
चलो यार ऑलमोस्ट रोड ब्लॉक्स भी खुल गया है, अब थोड़ा साइड में कर लेते हैं बाइक को, पहले सामने वाले जाएंगे फिर हम जाएंगे। भाई जब जब मैं सोचता हूँ ना, अब तो ऐसा सही ऑफ रोड रास्ता चल रहा है, आप लोगों को देखने में भी क्या ही ज़्यादा मज़ा आएगा, सेम चीज़ दिखाया जा रहा हूँ, तुरंत ऐसी ट्रेजिडी होती है। लो भैया देख लो, मोमेंट है भाई, मोमेंट है। <laughs> कभी विशेष के साथ कभी मेरे साथ। वैसे ये क्रैक ना मैंने वहाँ से निकलने से पहले देख लिया था, क्रैक आ रहा था, बट मैंने कहा एक ही क्रैक है और 4 पॉइंट से जुड़ा हुआ है वैसे, और मैंने बंजी के सपोर्ट से थोड़ा मजबूत बांध दिया था। और एक थॉट मेरे माइंड में आया था कि मैं गाड़ी में रख दूं, बट मैंने कहा चल चल रहा है, मैंने वेट वेट डाल के देखा सब ओके था। और अब इतना ज़्यादा ऑफ रोड मिला ना, उसने लटका ही दिया भाई से। पर बंजी गॉडों ने बहुत साथ दे रखा भाई, सारा लोड उन्हीं के ऊपर है। अब मुझे नहीं लगता कि कुछ खास लोड पड़ भी रहा होगा पीछे इतने सही रास्ते पे, और ज़्यादा ट्रैफिक भी नहीं मिल रहा है। ठीक है, ये रास्ता सफिशिएंट है, लोड ले लेगा, प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी। बाकी विशेष पीछे से देख ही रहा है कि भाई कैसा सीन है क्या नहीं है। ज़्यादा भी थोड़ा भी 19-20 अगर कुछ लगता है तो फिर हम खोल के ना ढंग से प्लानिंग करेंगे कि कैसे माउंट कर सकें। बंजी कॉर्ड हमारे पास बहुत सारी हैं, कुछ ना कुछ रास्ता निकल जाएगा। जब तक चल रहा है चल लेते हैं, क्या पता टाइम वेस्ट ना करें, क्योंकि कम से कम आधा घंटा लग जाएगा फिर सारी चीज़ें प्लान करके ढंग से बांधने में। और अगर ऐसे ही चल गया तो ठीक है, टाइम भी बच जाएगा, और अभी तो चल ही रहा है, जब कोई रास्ता नहीं बचेगा ना तब देखेंगे। जहाँ रोड की थोड़ी सी तारीफ़ करी कि रोड अब हमारा साथ दे रहा है, वहीं उसने कहा कि लो बेटा एडवेंचर ले लो। और इससे जस्ट 200 मीटर पीछे तक ऐसा लग रहा था फ्लैट सरफेस सा आ गया है, और एक टर्न के बाद ये देखो यार, ओहो, मतलब भाई एक मैं वही जो बता रहा हूँ ना आपको, एक टर्न लिया और सब बदल गया। सामने वाला पहाड़ देखो यार, और ये तो जहाँ जहाँ तक दिख रहा है ऑफ रोड ही दिख रहा है यार, कहाँ है पांग। अब यार ये देखो सामने प्योर बस ऐसे ही नॉर्मल मिट्टी का पहाड़ लग रहा है और एकदम सीधा, समझ में नहीं आ रहा ये सस्टेन कैसे करके रखे हुआ है अपने आप को भाई, ऐसा लग रहा है ढह जाएगा। बट ये तो है कुदरत के करिश्मे यार। ये वाला देखो आप पहाड़ और सामने वाला देखो, एकदम सीधा खड़ा है, रॉक स्टडी। ये देखो यार, अब और इससे ज़्यादा बुरी सिचुएशन क्या ही बनेगी। अब तो रोड ही नहीं है, पत्थरों पे ही चल रही है इतना लोड लेके। ओहो, और ज़्यादा गड्ढे, और ज़्यादा गड्ढे।
Situation is getting worse. चलो यार, उस लास्ट बहुत ज़्यादा ख़राब और नैरो पैच के बाद एटलीस्ट रोड थोड़ा सा अच्छा मिल गया। अब इतना लोड लग नहीं रहा पीछे, फ्लैट चले जा रही है बाइक, ज़्यादा बम्प है नहीं। और वैसे हमारे पीछे दो भाई मिल गए थे, वो हेल्प करने के लिए कह रहे थे टॉप बॉक्स खोल के हमारी बाइक पे बांध दो आप बंजी कॉर्ड से, तो वो पीछे ही हैं। ये भी ठीक है, हम चल रहे हैं, रास्ता ज़्यादा ख़राब होता है, कुछ दिक्कत होती है तो वो मिल ही जाएंगे पीछे से आते हुए, बाद में माउंट कर देंगे। अभी हम लोग ये सोच रहे हैं कि यार यहाँ से पांग 8 किलोमीटर ही था, तो 8 किलोमीटर तो हम चल ही लेंगे। जब भाई 7-8 किलोमीटर आ गए, अब रास्ता उसके बाद का सही चल ही रहा तो ठीक है 7-8 किलोमीटर और खींच लेते हैं, क्योंकि फिर से पूरे सारी सेटिंग खोल के माउंट करना वो भी तो टाइम लेगा ही। तो हमने कहा अभी चल रहा है तो चला लेते हैं, नहीं तो हेल्प की कमी है नहीं, पीछे राइडर्स आ रहे हैं वो कर देंगे। और ये देखो भाई, ये आपको दिख रहा है वो पूरा मिट्टी का पहाड़ टाइप का, और इसके बीच में भी भाई वो जो आपको फॉल टाइप दिख रहा है एक वो पिलर लग रहा है भाई, सब जम गया, पानी जो जहाँ था वो वैसा का वैसे ही जम गया। वो देखो यार वो पॉइंट। और मेरे बिल्कुल ठीक सामने देख रहे हो तो आप, वो बड़े बड़े ऐसे पिलर टाइप के निकले हुए, उनके बीच में एक छोटी सी गुफा। अब पता नहीं यार कोई रहता ही होगा या कैसे बनी है, नेचुरल एकदम बिल्कुल गेट टाइप की शेप में है वो गुफा। बहुत ज़्यादा ही अलग अलग चीज़ें। और यहाँ से पांग बस 7 किलोमीटर बचा है और रोड भी बढ़िया चल रहा है यार, थोड़ा खुला रास्ता मिल गया, ट्रैफिक भी कम आ रहा है, ट्रक वाले भी कम आ रहे हैं, तो ज़्यादा ऑफ करना ही नहीं पड़ रहा हमें रोड से अपने आप को। ट्रक वालों का यहाँ पे सीन यार बहुत ज़्यादा ख़राब है, मतलब उन्हें तो ट्रैक छोड़ना ही नहीं है अपना। हमें बोलेंगे यार उधर ले लो उधर ले लो, वो ज़रा सा नहीं हिलते, जबकि इवन उनके पास जगह होती है लेने की तब भी नहीं लेते। और ये हमारे सामने हो गई landslide, and right now we have to wait only कि BRO से हेल्प आएगी और ये रोड क्लियर होगा, तब तक हम सब यहाँ पे वेट ही कर सकते हैं and nothing else we can do.
तो यार ऑलमोस्ट हम लोग पांग पहुंच ही गए थे। यहाँ से लास्ट टू लास्ट 4 से 5 किलोमीटर बचा हुआ था पांग, और हमें मिल गया ब्लॉकेज। ये देखो यार सारे राइडर्स यहाँ पे रुके हुए हैं, वेट कर रहे हैं किस चीज़ का, उस चीज़ का भाई। वहाँ लैंडस्लाइड हो गई है और BRO लगा हुआ है उसको क्लियर करने में। बोल तो रहे हैं कि हो सकता है आधे घंटे में खुल जाए, बाकी मुझे तो लगता नहीं आधे घंटे में खुलेगा भाई, टाइम लगेगा। तो हमने कहा आप कर भी क्या सकते हैं, इतनी देर से बाइक चला रहे हैं ऑफ रोडिंग पे, थोड़ी कमर भी दर्द कर रही थी, यहीं पे लेट के थोड़ी देर सो जाते हैं। ये सो भी गया, ये इसे चाहिए, ये देख लो। हाँ क्या कह रहा था आप बोल, हटा हाथ।
मैं बोल रहा हूँ भाई ladakh आओ ना तो एक अच्छी चीज़ पता है क्या है भाई, यहाँ पे BRO बहुत तगड़ा काम करती है। अभी अभी लैंडस्लाइड मेरे सामने हुई है और वहाँ पे देखो आप JCB की खुदाई चल रही है, खुदाई खुदाई बढ़िया हो जाएगा भाई 15-20 मिनट में, अगर पत्थर ऊपर से आने बंद हो गए तो।
क्या चल रही है? अच्छा, चक्कर क्या हो रहा है ना कि वो बुलडोज़र से नीचे से जितने पत्थर क्लियर कर रहे हैं ऊपर से और गिर जा रहे हैं साथ साथ। ये देखो ऐसे
गजब।
यहाँ पे देखो, चक्कर ये है कि उस साइड से भी गाड़ियाँ रुकी हुई हैं सब जाने के लिए। कुछ को तो भाई सब्र होता ही नहीं है, वो लोग उधर से ऑफ रोड करते हुए लेके जा रहे हैं भाई कार अपनी, वो देखो, और सबकी अटकी पड़ी है पानी में, लेकिन तब भी सबको जाना है, मतलब 10-15 मिनट या आधा घंटा रोक नहीं सकता कोई।
बढ़िया है, सबकी गाड़ियाँ अटकी पड़ी है।